पहले वे कम्युनिस्टों के लिए आए और मैं कुछ नहीं बोला, क्योंकि मैं कम्युनिस्ट नहीं था। फिर वे आए ट्रेड यूनियन वालों के लिए और मैं कुछ नहीं बोला, क्योंकि मैं ट्रेड यूनियन में नहीं था। फिर वे यहूदियों के लिए आए और मैं कुछ नहीं बोला, क्योंकि मैं यहूदी नहीं था। फिर वे मेरे लिए आए और तब तक कोई बचा नहीं था जो मेरे लिए बोलता। जर्मन कवि मार्टिन निमोलर की विश्व प्रसिद्ध कविता से आज आप सबका न्यूज़ क्लिक के खोज खबर कार्यक्रम में स्वागत है। दोस्तों, स्वागत है नए भारत में, नए भारत के नए विधान में। निरंकुश बहुमत, विभाजनकारी नीतियां किस हद तक देश की आत्मा पर तलवारें चला सकती हैं, यह सब हमें इन दिनों भरपूर देखने को और झेलने को मिल रहा है। हम हम में से बहुत से लोग यह सोचकर चुप हैं कि अभी हमारा नंबर नहीं आया है, अभी अपने देश के नक्शे नागरिकता से बाहर हमें नहीं किया गया है, लेकिन कब तक, शायद ये हम और आप नहीं सोच पा रहे हैं। देश का नक्शा उठाकर देखिए तो नजर आएगा कि इंटरनेट और कम्युनिकेशन कश्मीर से लेकर Assam, पूरे उत्तर पूर्व में बंद है। जहां विरोध होने की आशंका हो सकती थी या जहां विरोध चल रहा है, वहां इंटरनेट, डिसेंट, विद्रोह, विरोध की आवाज़ को बंद किया जा रहा है। नए भारत का नया विधान, धर्म आधारित नागरिकता, नागरिकता संशोधन बिल पर संसद ने मुहर लगा दी है। अब 2014 तक तीन देशों, अफगानिस्तान, Pakistan और Bangladesh से भारत आने वाले अवैध रूप से यहाँ रहने वाले गैर मुस्लिमों को भारत की नागरिकता दे दी जाएगी। यानी मोदी सरकार के आने से पहले तक जो गैर मुस्लिम घुसपैठिए, जिनके बारे में बहुत बातचीत भारतीय राजनीति में होती रही है, उत्तर पूर्व की राजनीति में होती रही है, वे सब अब भारतीय नागरिक होंगे। इसके कुछ स्पष्ट तुरंत प्रभाव, या यूं कहिए कि इसका अगर थोड़ा बहुत विश्लेषण हम करें तो कुछ बिंदु हमारे सामने उभर कर साफ आते हैं। सबसे पहली बात जो इस कानून के पास होने के बाद हम तमाम भारतीय नागरिकों के दिमाग में चस्पा हो जानी चाहिए, वह यह है कि संविधान संशोधन किए बगैर संविधान को बदला जा सकता है। भारत का जो संविधान है वह धर्म आधारित नागरिकता की बात नहीं करता, लेकिन यह कानून पूरी नागरिकता को धर्म पर आधारित, धर्म से जोड़कर देखने की शुरुआत करता है।
दूसरा जो अहम बिंदु है वो यह है कि भारतीय नागरिकता को पाने के लिए धर्म एक आधार हो जाएगा। यह शायद इतने सालों का जो आज़ाद भारत का इतिहास रहा है, इस पूरे दौर में कभी इस तरह से सोचा समझा, यहाँ तक कि पॉलिटिकल एजेंडा तक नहीं रहा है। तीसरा अहम मुद्दा कि पूरे उत्तर पूर्व में जो Northeast India है, वहाँ के जो मूल निवासी हैं, आदिवासी हैं, जनजातियाँ हैं, उनकी स्वायत्तता और प्रभुत्व खतरे में पड़ जाएगा। और शायद यही बड़ी वजह है कि आज वह पूरा इलाका जहाँ पर बड़े पैमाने पर सेना भेजी जा रही है, गहरे गुस्से और दुख में है। चौथी बात जो बहुत साफ समझ आती है वह यह कि इस कानून में 2014 को जिस तरह से कट ऑफ डेट रखा गया है और इसके जरिए एक बहुत क्रूर संदेश पूरे देश में फैलाने की कोशिश की गई है, वह यह कि 2014 एक नया विभाजन है देश के इतिहास में, देश के ज़मीन में, देश की नागरिकता में। यहाँ से भारत का स्वरूप बदला जा रहा है। अब धर्मनिरपेक्ष, विविध, समानता, समता, संविधान में लिखे जो तमाम शब्द जो हमारी जिंदगी का हिस्सा थे, जो इस मिट्टी का हिस्सा थे, कानून और नीतियां इन तमाम शब्दों के उलट बनाई जाएंगी, पास की जाएंगी और हमें बतौर नागरिक उन्हें झेलना होगा। यह ऊपर से फरमान आया है। पांचवा बिंदु जो मेरे ख्याल से लंबे समय से समझाया बुझाया जा रहा है लोगों को, वह यह कि मुसलमानों में दोयम दर्जे का जो नागरिक होने का खौफ था, लंबे समय से चला आ रहा था, उस पर एक वैधानिक मुहर लगा दी गई है इस कानून के जरिए। अब national register of citizens NRC के जरिए चुन चुन कर बाहर निकालने का खौफनाक दौर शुरू होने में कितनी देर लगेगी, यह हम आप नहीं बता सकते। देश के गृह मंत्री Amit Shah जब इसका ऐलान करेंगे तब शुरू हो जाएगा। हरियाणा, उत्तर प्रदेश और बाकी और राज्यों से भी हमारे पास ये खबरें आ रही हैं कि डिटेंशन सेंटर के लिए ज़मीन खरीदने की खबरों पर चर्चा हो रही है। लोग बहुत परेशान हैं और जो अभी तक खबरें आई हैं, जो बातचीत चल रही है, उसमें ये सारे डिटेंशन सेंटर के लिए जो ज़मीन देखी जा रही है या जो बताया जा रहा है कि हम देख रहे हैं, वह सब मुस्लिम बहुल इलाकों में है। और छठी और बहुत अहम बात जो मुझे लगता है कि अब इस देश के माथे पर लिखा हुआ है कि झूठ बोलना संसद में बैठे मंत्रियों का एक तरह से जन्मसिद्ध अधिकार हो गया है।
बाकी को तो छोड़ ही दीजिए, लिस्ट बहुत लंबी है। इस कानून पे चर्चा के दौरान देश के गृह मंत्री Amit Shah ने विभाजन से लेकर Bangladesh के गठन तक जितनी भी तथ्य बोले वह सब गलत थे, लेकिन गलती सामने आने के बाद भी वह उस पर वैसे ही कायम रहे जैसे इससे पहले उनके मंत्री आइंस्टाइन से लेके तमाम लोगों पर गलत बातें करते रहे हैं।
ये बिल की जरूरत क्यों पड़ी है? जब देश का आजादी मिला तब धर्म के आधार पर विभाजन अगर Congress पार्टी न करती तो ये बिल की जरूरत न पड़ती। किसने किया धर्म के आधार पर विभाजन? किसने किया धर्म के आधार पर विभाजन? इस देश का विभाजन धर्म के आधार पर Congress पार्टी ने किया है।
Amit Shah से पूछा जाना चाहिए कि अगर Congress ने धर्म के आधार पर भारत का विभाजन किया तो फिर Congress ने संविधान सभा में धर्म के आधार पर भारत बनाने पर जोर क्यों नहीं दिया? संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने हिंदू राष्ट्र की अवधारणा का क्यों विरोध किया? क्यों कहा था अंबेडकर ने कि अगर हिंदू राज एक तथ्य बन गया तो कोई शक नहीं कि वह देश के साथ सबसे बड़ी त्रासदी होगी।
उसमें ये भी याद रहे कि सावरकर और गोलवलकर जो RSS के संचालक थे, इन लोगों की तकरीरों से और इन ये लोग जो बातें कह रहे थे जैसे मुंजे वगैरह भी, इससे बहुत बात बढ़ती गई। ये बात लोगों को नहीं मालूम है कि टू नेशन थियरी सबसे पहले सावरकर ने उन्नीस सौ अड़तीस में पेश की हिंदू महासभा में कि हिंदू और मुसलमान अलग अलग हैं, उनकी अलग नेशंस हैं। तो ज़ाहिर है अलग नेशंस का बंटवारा मतलब है। गोलवलकर ने यह कहा कि मुसलमान सिटीज़न नहीं हो सकते इस देश के, भारत के।
और एक और चीज़ जो हमारे और आपके लिए बहुत परेशानी वाला सबब हो सकता है कि कुछ भी हो जाए, कितना भी विरोध इस देश की मिट्टी पर या पूरी दुनिया में हो, अगर मोदी सरकार के नेतृत्व ने कुछ भी ठान लिया है तो वह उसे लागू हर हाल में करते हैं। उसे विपक्ष, जनता की आवाज़ों, विरोध में हो रहे प्रदर्शनों की रत्ती भर भी परवाह नहीं है। कितना भी खून बहे, सेना की आवाजाही में कितने करोड़ों रुपए खर्च हों, NRC पे कितने करोड़ों रुपए खर्च हुए, सारे के सारे रसातल में गए, लेकिन ये तमाम मुद्दे मोदी सरकार के लिए सोचने भर का भी सवाल नहीं उठता है। उसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि संसद के बाहर और संसद के भीतर जो सवाल उनको चैलेंज करते हुए उठ रहे हैं, लोकतंत्र की जो पहली मांग है कि आपको सुनना चाहिए, सुनने के लिए यह सरकार बिल्कुल तैयार नहीं है। नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में जो आवाज़ें उठीं, नागरिक अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसोबीडियंस की जो शुरुआत हुई है, जहाँ पे लोगों ने कहा है और बड़े पैमाने पे अब धीरे-धीरे लोग सोशल मीडिया और बाकी जगहों पे ये बोल रहे हैं, कह रहे हैं, लिख रहे हैं कि वह इसे नहीं मानेंगे, इस नागरिकता के प्रावधान को हम नहीं मानेंगे। ऐसे बोलने वालों की लिस्ट, सूची, नाम लगातार बढ़ रही है। जो एक अहम आवाज़ Assam से उठी, मशहूर फिल्मकार जो वहाँ के हैं, जानू बरुआ, उन्होंने कहा कि वे Assam राज्य फिल्म पुरस्कार से अपनी नवीनतम फिल्म वापस ले ली है उन्होंने। उन्होंने कहा कि यह कानून बेहद तकलीफ देने वाला है, इसने मुझे बतौर कलाकार और बतौर भारतीय नागरिक भीतर तक आहत किया है। इसके विरोध में हमने नई फिल्म भोगा खिड़की, टूटी खिड़की इस पूरे स्टेट का जो चल रहा था वहां से वापस ले ली है। इसी तरह से हमें मुंबई में देखने को मिला, जहां Assam के जो सैंड आर्टिस्ट हैं मानिरुद्ध जामन मानिर ने मुंबई के जुहू तट पर Assam का नक्शा बनाया, उस पर लिखा, मैं CAB के विरोध में हूं। ऐसी आवाज़ें इंडियन कल्चरल फोरम के प्लेटफॉर्म पर आईं। सबसे पहले जिस दिन राज्यसभा में यहाँ चर्चा चल रही थी, उस समय तमाम पढ़ने लिखने वाले लोगों के सिग्नेचर के साथ इंडियन कल्चरल फोरम ने ये सिविल डिसोबीडियंस की शुरुआत की। वहाँ पर लिखा कि यह कानून कितना ख़तरनाक है। ऐसी ही अहम आवाज़ हर्ष मंदर की है, जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं। उन्होंने जो अपनी बात कही उसे भी आप सुने।
I believe that if the CAB is passed uh, by the Rajya Sabha, uh, it will mean uh, the collapse of the Constitution as we understand it. They will not re- rewrite the letter of the Constitution, uh, but just as they've done with uh, Mahatma Gandhi and with Dr. Ambedkar and with Bhagat Singh, you will claim to support it, but you'll empty them out entirely uh, of their soul. Uh, uh, um, and, and that is what the CAB is going to do uh, to, uh, to, to the Indian Constitution. See, uh, it's all a question of belonging, who belongs and on what terms. And I recall uh, the uh, young Mia poet, uh, Kazi Neel, and he asked, you know, I, uh, you know, I belong to this country, but does this country belong to me? Um, what the CAB is doing is reopening that question of belonging. What does citizenship really mean? Citizenship ultimately is the right to have rights. So who belongs, uh, to this country? Who does this country belong to? And who has rights to have rights in this country?
Uh, the, these are the questions, and I think these are not new questions, these are questions that have been with us uh, right through the freedom struggle. Jawaharlal Nehru actually said this in the Constituent Assembly. He said India is uh, the country of every person who says, th- who feels this is their country. And, uh, and that was the, that was the resolve. Uh, we know that uh, the Muslim League had a two-nation theory idea that there is not one but two nations. Uh, there is the, uh, in, uh, the Muslim Pakistan and a Hindu Hindustan, a Hindu India. And much before the Muslim League, Savarkar had, had, had the same idea that this is truly a Hindu nation uh, and not a nation that belongs equally to all. We know that the RSS and the Hindu Mahasabha never accepted the Indian Constitution. Uh, they never accepted the Indian flag because of the, of, uh, of the green color on it. Uh, they never participated in the freedom struggle. Uh, they fought for uh, this idea, this alternative idea for India.
इसके विरोध में जिस तरह से महाराष्ट्र के जो आईजी हैं अब्दुल रहमान, उन्होंने इस्तीफा दिया और उन्होंने जिस दुख के साथ कहा कि ये जो कानून है यह लोगों में भेदभाव करता है, यह मुसलमानों को दोयम दर्जे का नागरिक बनाने की कोशिश है, ये सारा जो दुख और गुस्सा उतर रहा है, इसे बिना समझे, बिना एक जगह दिए देश के लोकतंत्र को बचाना बहुत मुश्किल है। ठीक इसी समय सरकार डाटा सिक्योरिटी बिल ला रही है, जिसे अभी एक कमेटी को रेफर किया गया है। इसमें नागरिकों की निजता के अधिकार का सीधे सीधे हनन होगा और इससे सरकार का एक और झूठ बेनकाब होता है। कुछ समय पहले आपको याद होगा कि इजरायली कंपनी पैगर्स का एक बड़ा स्कैंडल सामने आया था, जिससे यह पता चला था कि वह किस तरह से जो व्हाट्सएप के मैसेजेस हैं उनको देख रही है, उनमें आ, क्या मैसेज भेजा जा रहा है, किसको भेजा जा रहा है, ये सारा का सारा डाटा वह इस्तेमाल कर रही थी कुछ निजी स्वार्थों के तहत। ये सवाल जब भारत की धरती पर उठा, एक्टिविस्ट के नाम आए जिनके मोबाइल फ़ोन से ये सारी चीज़ें देखी सुनी जा रही थी, उस समय जब सरकार से पूछा गया तब भारत सरकार ने कहा कि इस तरह का कोई सीधा-सीधा हमारा उनसे रिश्ता नहीं है। एक्टिविस्ट ने मांग उठाई कि ये जो सारी की सारी प्रक्रिया चल रही थी, जो जासूसी की जा रही थी, ये आखिर किसके इशारे पर है?
सरकार ने उसका कोई सीधा जवाब उस समय नहीं दिया था। लेकिन अब यह जो डाटा बिल सामने आया है, इससे साफ है कि भारत को एक सर्विलांस राज में तब्दील करना चाहती है मोदी सरकार। चर्चा हम इजराइल का कर रहे हैं तो थोड़ा सा घूम आना ज़रूरी है ब्रिटेन की तरफ, जहां नई सरकार चुनी जा रही है, चुनाव की प्रक्रिया चल रही है, परिणाम आ रहे हैं। यहाँ जो चुनाव प्रचार रहा वह देखना ज़्यादा ज़रूरी है। इस दौरान जिस तरह से भारतीय मूल के मतदाताओं के बीच Hindutva का कार्ड खेला गया, किस तरह से घर घर तक पर्चे पहुंचाए गए, किस तरह से व्हाट्सएप के जरिए प्रचार हुआ, यह हैरत अंगेज करने वाला है। वहां प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन, जो कंजर्वेटिव पार्टी के लीडर हैं, उनके पक्ष में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की जो अंतर्राष्ट्रीय शाखा है, हिंदू स्वयंसेवक संघ ने जमकर प्रचार किया। और जो जॉनसन को टक्कर दे रहे हैं लेबर पार्टी के जेरी कॉर्बिन, उनके, उनको हिंदू विरोधी, उनको भारत विरोधी, उनको एक तरह से मुसलमानों का पक्ष लेने वाला, इस्लाम के पक्ष में खड़ा लीडर साबित करने की पूरी कोशिश लगाई गई। इस बारे में हमने वहां पर बात की, जो वहां पर एक्टिविस्ट हैं Amrita Wilson, जो वहां पर एक सॉलिडेरिटी ग्रुप चलाती हैं, इन चुनावों को लेकर उनका क्या ऑब्जर्वेशन है, उनका क्या विश्लेषण है, हमने उनसे ही बात की और जानने की कोशिश की।
Well, um, they have been working in the, uh, particularly in the Gujarati Hindu communities here for many years, um, several decades, in fact. And um, so, you know, they are the overseas wing of the RSS is very active in this country. It's called the Hindu Swayam Sevak Sangh, HSS. And there are a whole number of uh, linked organizations, you know, which are different, you know, cultural organizations, students' organizations, women's organizations, and they all work together. They also have informal uh, organizations like uh, meditation clubs, uh, vid- uh, yoga clubs, uh, Hindu um, Hindu single faith schools, for example. So um, basically, they have stirred up the whole community and uh, made it uh, very much um, a sort of affected by Hindutva. You know, um, they're uh, also very upper caste, a large number of them. So they are against the Dalits. You know, there's a large Dalit community here, and they face um, a huge amount of abuse and discrimination.
एक बात जिस पे ध्यान देनी ज़रूरी है कि किस तरह से जो व्हाट्सएप ग्रुप बनाए, Fake News का जिस तरह का प्रचार प्रसार हुआ, इजराइल मॉडल को पालन करने की खुलेआम जो अपील की गई, वह बहुत गंभीर चिंता का सवाल है। अल्पेश शाह जो मोदी के प्रचारक जैसे हैं, जिन्होंने मोदी के नाम पर एक खुला पत्र लिखा, और देखिए यह पत्र किस समय लिखा गया और उस समय भारत में किस तरह का कानून आया। उसमें उन्होंने लिखा कि विदेश की जो सरकारें हैं वह उन देशों में बसे हिंदुओं के साथ कैसा व्यवहार करती हैं, इसी आधार पर भारत को उनके साथ रिश्ते तय करने चाहिए। ब्रिटेन में जो कुछ हो रहा है, चुनाव प्रचार के दौरान जो हुआ, इस पर हमने पीपल्स डिस्पैच के अब्दुल से भी बातचीत की। आइए सुनते हैं वो बातचीत।
भाषा अगर हम देखें ब्रिटेन में जो पिछले पंद्रह दिनों में खास करके जो हुआ, उसके पहले से हालांकि संभावनाएं तो पहले से थी, लेकिन जो पंद्रह दिनों में जो हुआ उसमें ऐसा लग रहा है कि जिस तरह का माहौल पूरी दुनिया में है, जिस तरीके से जो दक्षिणपंथी ताकतों का उभार है और जिस तरह से पहचान की राजनीति को लेकर पूरी दुनिया में जिस तरह से माहौल बना है, उसका असर इस इस बार के ब्रिटेन के चुनाव, यूके के चुनाव में भी देखने को मिल रहा है।
जी।
और ख़ास करके वो स, आ, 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 समाज जो दक्षिण एशिया से वहाँ पे है, बहुत बड़ा नहीं है, अगर पॉपुलेशन के हिसाब से देखें तो मुश्किल से डेढ़ से दो परसेंट पॉपुलेशन है पूरे पूरे यूके में, और वो भी कुछ जगहों पे कॉन्सेंट्रेटेड है, तो बहुत बड़ा पॉपुलेशन नहीं है, बट वो एक सिग्निफिकेंट भाग है वहाँ के जनता इलेक्टोरेट का, क्योंकि ये लोग एक बड़ा सेक्शन वर्किंग क्लास है जो लेबर पार्टी का ट्रेडिशनल वोटर रहा है। तो मेरे हिसाब से एक अटेम्प्ट है कंजर्वेटिव पार्टी का उस सेक्शन के अंदर डिवीजन पैदा करने का जो पहले ट्रेडिशनली लेबर पार्टी को वोट करता रहा है। और जिस तरीके से हम भारत में देखते थे कि कैसे मजदूरों को जाति के आधार पे और धर्म के आधार पे बांटने की कोशिश की गई, वही हाल ब्रिटेन में भी हुआ। तो आप कह सकते हैं एक तरीके से हमारा जो कॉलोनियल ऑक्यूपायर था, हमारा जो कॉलोनियल मास्टर था, उस वो हमसे सीख रहा है कि कैसे चुनाव करना चाहिए।
हाँ, ये बड़ा विचित्र था कि अभी तक ये मान रहे थे कि भारत हम फॉलो कर रहे हैं, जो डेवलप्ड नेशंस हैं, विकसित देश हैं, लेकिन यहाँ कुछ नज़ारा कुछ अलग ढंग का दिखाई दे रहा है कि मंदिर में जा रहे हैं प्रधानमंत्री और बाकायदा वहाँ बोल रहे हैं कि जो मोदी नया भारत बनाना चाहते हैं मैं उसके साथ खड़ा हूँ।
हम्म हम्म बिल्कुल हम्म
तो ये जो सारा सीन है ये थोड़ा अलग ढंग का है और भारत में जो लोग कह रहे हैं कि मोदी ने अंतर्राष्ट्रीय छवि बढ़ाई है, उसको तो ये पुख्ता करता हुआ दिखाई देता है।
यस, उसी तरीके से अगर हम देखें, अगर हम इसको कह सकते हैं बिल्कुल नकारात्मक जो छवि है भारत का, वो एक तरीके से दिखता है यूके के चुनाव में। आप सिर्फ ये, अगर हम सिर्फ इससे बाहर निकलें कि पहचान की राजनीति का क्या असर है, अगर हम देखेंगे किस तरीके से Fake News का और मिस इन्फॉर्मेशन का, झूठ की राजनीति की गई है, जो वहाँ पे जो रूलिंग पार्टी है, कंजर्वेटिव पार्टी, जिस जो मोदी के बहुत बड़े फ्रेंड अपने आप को मानते हैं, उन्होंने बिल्कुल वही सारी पद्धतियाँ अपनाई हैं यूके के चुनाव में। अगर आप मीडिया रिपोर्ट्स देखें, अल जजीरा का रिपोर्ट है, दूसरे मीडिया ने इसके ऊपर रिपोर्ट किया है कि कैसे कंजर्वेटिव पार्टी ने प्रॉपर Fake News वेबसाइट बनाई, कैसे मिस इन्फॉर्मेशन किया लेबर पार्टी के खिलाफ, और तो सिर्फ
कि वो भारत के खिलाफ है, लेबर पार्टी भारत के खिलाफ है और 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 मुसलमानों, क्योंकि इस्लामोफोबिया एक
सिर्फ भारत के खिलाफ है, वो तो भारतीयों को पर, हाँ, इस्लामोफोबिया एग्जैक्टली, और एंटीसेमिटिज्म की बात है कि कैसे ज्यूज़ के खिलाफ है।
जी।
ये सारी तर, ये पूरी राजनीति जो मैं अगर अगर आप मुझसे पूछे तो मैं देखता हूँ कि 2019 पिछले साल जो इस साल, हाँ इसी साल जो हमारे देश में जो चुनाव हुआ उसी तरह का चुनाव ब्रिटेन में करने की कोशिश की गई। और और आ, इस बात को देखते हुए कि उनकी जनसंख्या बहुत छोटी है, मेरी ये नहीं, अभी भी इसको मैं पूरी तरह से समझ नहीं पाया हूँ कि क्यों इतना ज़्यादा जोर दिया गया हिंदू वोटर्स को मोबिलाइज करने के लिए।
भारत हो, ब्रिटेन हो या फिर अमेरिका या इजराइल या इस तरह के तमाम और देश, हम जो दिखाई दे रहा है एक बहुत साफ संकेत दिखाई दे रहा है कि इन देशों की जो सरकारें हैं, इन देशों में जो लोग सत्ता में बैठे हुए हैं, इनके अंदर चाहे वो आर्थिक स्तर पर या सामाजिक स्तर पर जो नीतियां हैं, वह नीतियां गरीब विरोधी हैं, वो एक्सक्लूजन यानी बाहर निकालने वाली हैं, सबको साथ लेके चलने वाली नहीं हैं। और ये सारे नेता आपस में एक साथ मिले हुए हैं। ऐसे दौर में जहां लोकतंत्र के खिलाफ सबसे बड़े औजार के तौर पर Fake News का इस्तेमाल हो रहा है, झूठ का इस्तेमाल हो रहा है, वहां ज़रूरी है सच को जिंदा रखना। हमारी कोशिश है कि सच आप तक पहुंचे, हम तक पहुंचे, देश की जनता तक पहुंचे। इसलिए देखते रहिए न्यूज़ क्लिक, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए खोज खबर, ताकि बना रहे हमारा और आपका साथ। शुक्रिया।